Let's see the solution कि कैसे हमने ये दो एडजस्टमेंट डालने के बाद कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनानी है। तो बैलेंस शीट में देखिए फिक्स्ड एसेट में कोई कोई चेंज नहीं है। ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती थी कि कोई आपने फिक्स्ड एसेट्स भी एक दूसरे के साथ एक्सचेंज किए हों तो उसकी एडजस्टमेंट भी करनी पड़ती है, लेकिन इस केस में नहीं है। जहाँ तक करंट एसेट्स, तो करंट एसेट्स में चेंज है और उसके लिए नोट देखना पड़ेगा कि चेंज कैसे आई है। देखें, चेंज देखते हैं। Current assets note number four, four hundred plus three hundred fifty minus one twenty, वो जो एडजस्टमेंट में था ना कि जी आपने एक सौ बीस देने और एक सौ बीस देने, इसी तरह करंट लाइबिलिटीज़ में भी आप देखें ये नोट नंबर फाइव में दो सौ प्लस दो सौ चार सौ माइनस वन ट्वेंटी, तो आपकी जो बैलेंस शीट आएगी उसमें आप देखें जो करंट एसेट्स हैं आ, वो सिक्स हंड्रेड और करंट लाइबिलिटीज़ हैं टू एटी। तो ये नोट्स की पहले इसकी वर्किंग देनी है और उसके बाद इसको नोट में लेके आना है। उसके बाद share capital as it is ही आ जाएगा और नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट और ग्रुप रिजर्व्स इनकी कैलकुलेशन और गुडविल की ख़ास तौर पर, क्योंकि गुडविल जो राइट ऑफ हो रही है वो कैसे आएगी वो भी आपको नोट में दिखाएंगे। वर्किंग फॉर द गुडविल, यानी पहले तो ये देखें ना कि वो 84 की फिगर जो बता रहा है कैसे निकाली गई है। तो देखिए इसमें क्या है कि आपने जो इन्वेस्टमेंट की है वो 500 की की है और उसके जो एसेट्स हैं शेयर कैपिटल में और रिजर्व्स में 400 एंड 120, उसमें आपका जो शेयर बनता है 400 का 80 परसेंट, वन ट्वेंटी का 80 परसेंट, टोटल बनता है 416। तो देखिए 500 और 416 का जो डिफरेंस है वो गुडविल है। ये फिगर नॉर्मली मेंशन नहीं करता एग्जामिनर क्वेश्चन में, लेकिन अगर मेंशन की है तो इसका मतलब ये कि जो कैलकुलेशन हमारी आएगी वो इसके मुताबिक होगी। और बाज़ औक़ात ये कहते हैं कि जी आप पूरी राइट ऑफ ना करें बल्कि उसका कुछ पोर्शन राइट ऑफ कर दें। तो आपने फिर ये गुडविल जो निकाली है इसका कुछ पोर्शन हम प्रॉफिट में से माइनस कर देंगे, यानी क्योंकि ये एसेट है इसको क्रेडिट करेंगे तो डेबिट किधर होना है, फिर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को होना है। बेसिकली जो भी इंटेंजिबल एसेट्स होते हैं जब भी उनकी अमोर्टाइजेशन होती है वो through profit and loss account ही होती है। तो इस केस में तो उसने स्टेट कह दिया कि जी की पूरी की पूरी राइट ऑफ कर दें। अच्छा, उसके बाद देखिए इसमें नॉन कंट्रोलिंग इंटरेस्ट की बात करता है तो आपका वो जो शेयर कैपिटल और रिजर्व्स हैं उसमें 400 और उसका 20 परसेंट एटी, उसके बाद रिजर्व का भी 20 परसेंट थ्री हंड्रेड का 60, और इसमें से वो अनरियलाइज प्रॉफिट जो है सिक्स का माइनस करना पड़ेगा आपको थर्टी का ट्वेंटी परसेंट, तो आपकी non controlling interest for balance sheet purpose is one thirty four. तो let's see the balance sheet again.
देखिए नॉन कंट्रोलिंग 134। अब तीन, तीन, तीन चार फिगर तो इनको आप ऐड ऑन कर लें तो आपका टोटल एसेट्स और लाइबिलिटी 215 और इसी तरह नीचे equity and liability 215। So this is a simple question basically, so that you should understand how the consolidated balance sheet is going to be appearing in the consolidated accounts. It's a simple question.